हेलो फ्रेंड्स, तो आज का हमारा टॉपिक रहेगा Sigmund Freud theory, जिसके अंतर्गत हम पढ़ेंगे कि Sigmund Freud ने व्यक्तित्व के तीन भाग बताए हैं, id, ego और super ego, जिसे mnovishleshn शिद्धांत के नाम से भी जाना जाता है। तो किसी भी टॉपिक को स्टार्ट करने से पहले हमें यह पता होना चाहिए कि उससे किस प्रकार के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। 2017 में क्वेश्चन पूछा गया था कि ऐसा कौन सा व्यक्तित्व का प्रकार है जिस जो अपनी सारी इच्छाएं पूरी करना चाहता है, उसे सामाजिक नैतिकता और इससे कोई भी मतलब नहीं रहता, वह अनैतिक रूप से भी चाहे अपनी इच्छाएं पूरी करना चाहता है। और एक 2011 में क्वेश्चन पूछा गया था कि दमित इच्छाओं का भंडार कौन सा व्यक्तित्व होता है। तो इस प्रकार हमें कोई भी ईगो super ego की विशेषता बता दी जाएगी और उससे उसके बारे में पूछ लिया जाएगा। तो आज हम अपना आगे तो Sigmund Freud के अनुसार प्रत्येक व्यक्ति का व्यक्तित्व कितने घटकों से मिलकर बना होता है? तीन प्रकार के घटकों से। Sigmund Freud ने बताया कि प्रत्येक व्यक्ति का जो व्यक्तित्व है तीन प्रकार के घटकों से मिलकर बना होता है, जिसमें से इन्होंने व्यक्तित्व के इन्होंने क्या बताया, व्यक्तित्व के घटक, व्यक्तित्व के कितने घटक बताए? तीन घटक बताए। जैसे पहला है इदम, दूसरा है अहम और तीसरा कौन सा है? परा अहम। इंग्लिश में इनको कहते हैं id, ego और super ego. तो Sigmund Freud ने व्यक्तित्व के कितने घटक बताए हैं? तीन घटक बताए हैं, इदम, अहम और पराअहम। तो हम इनके बारे में थोड़ा थोड़ा जान लेते हैं। इदम क्या होता है? इदम इदम विकास की व्यक्तित्व की ऐसी अवस्था या फिर घटक होता है जिसमें व्यक्ति के शारीरिक इच्छाओं पर मानसिक इच्छाओं की का नियंत्रण नहीं रहता। जो शारीरिक इच्छाएं होती हैं व्यक्ति की, जैसे कि जैसे कि मुझे ये काम करना है, तो अगर मस्तिष्क ऐसे कहता है कि नहीं इसे नहीं करना, तो आपका शारीरिक इच्छाओं पर क्या होगा? मस्तिष्क का नियंत्रण नहीं होगा। अगर आपको ऐसा करना है तो आप ऐसा ही करोगे। ऐसा किसमें होता है? इदम में। और अहम में क्या होता है? नहीं, अगर आपका मस्तिष्क इसे कह रहा है कि नहीं ये काम मुझे नहीं करना चाहिए, तो अहम आपको वो काम नहीं करने देगा। अगर आपका परा अहम होगा तो ये परा अहम में क्या होता है कि व्यक्ति नैतिकता के नियमों पर चलता है। जो नैतिक नैतिक होता है, मतलब समाज के लिए सही होता है, जिसके नैतिक मूल्य होते हैं कोई ना कोई, परा अहम क्या करेगा, उस पर चलेगा। तो अब हम इनके एक एक की विशेषताएं देख लें। सबसे पहले हम देखेंगे किसकी? इदम की, यानी इड की। तो इड हमारे Sigmund Freud ने ही मन के भी तीन प्रकार बताए हैं। तो इड हमारे कौन से मन से रिलेटेड रहता है? अचेतन मन से। जो हम इदम इदम की जो विशेषताएं पढ़ेंगे वो वही हमारी अचेतन मन की भी होंगी। तो सबसे पहली विशेषता हमने क्या पढ़ी? शारीरिक इच्छाओं पर मानसिक इच्छाओं का नियंत्रण नहीं रहता। एक विशेषता होगी, अचेतन मन से संबंध रखता है। इदम किससे संबंध रखता है? अचेतन मन से। और शारीरिक इच्छाओं पर मानसिक इच्छाओं के क्या नहीं होगा? नियंत्रण नहीं होगा। ये सबसे अधिक प्रभावित कब होता है? बाल्यावस्था में। ये सबसे अधिक प्रभावी बाल्यावस्था में होता है। और इदम की एक विशेषता पाई जाती है कि यह पशु प्रवृत्ति का होता है। आगे मैं इन सब की आपको बताऊंगी कि ये किस प्रकार से स्वार्थी होता है। जब व्यक्ति में इदम प्रभावशाली होगा तो व्यक्ति पशु प्रवृत्ति का होगा, स्वार्थी होगा, लालच लालची होगा, लालच करेगा, किसी भी असहयोग की भावना होगी। तो हमने अभी भी कहा कि ये बाल्यावस्था में प्रभावित होता है। और बाल्यावस्था के बच्चों को आपने देखा होगा कि वह जैसे कि उन्हें कोई चीज चाहिए तो वह ये नहीं देखते कि यहाँ पे कोई लोग हैं या फिर हमें कोई देख रहा है, उन्हें बस ये चीज चाहिए तो चाहिए। आपने बहुत सारे बसों, बसों में सफर करते हुए देखा होगा कि बच्चे किसी चीज, मान लो उनको आइसक्रीम खानी है, अगर मम्मी उन्हें नहीं दिलवा रही तो वो वहीं पे रोने लग जाते हैं। वो ये ऐसे नहीं देखते कि हमारे आस पड़ोस पड़ोस के लोग हमें देख रहे हैं या फिर नहीं देख रहे हैं, क्योंकि उनकी शारीरिक जो इच्छा है उन पर मानसिक इच्छाओं क्या नहीं है, नियंत्रण नहीं है, उनमें पशु प्रवृत्ति पाई जाती है। और ये स्वार्थ होते हैं। स्वार्थ मतलब अगर आ, अगर बच्चों के पास कोई चीज है, मतलब कोई दो चार, चार खिलौने हैं, तो वो ये ये सोचेगा ये सारे मेरे पास रहे, मैं और किसी को न दूं। असहयोग की भावना पाई जाती है और इनमें नैतिकता बिल्कुल भी नहीं होती। और सबसे इदम कौन से सिद्धांत पर कार्य करता है? सबसे इंपॉर्टेंट बात, इदम कौन से सिद्धांत पर कार्य करता है? प्रसन्नता के सिद्धांत पर। मतलब इदम ऐसा होता है कि बस मेरे को आनंद चाहिए, चाहे किसी भी प्रकार से, चाहे किसी को नुकसान हो रहा हो, चाहे या अनैतिक तरीके से हो, चाहे असामाजिक तरीके से हो, बस मेरे को क्या चाहिए? आनंद चाहिए। आप जैसे कि एग्जाम्पल देखते हैं, मान लो आपके सामने कोई पेन है और वो आपको बहुत ही अच्छा लग रहा है, तो आपका ये अचेतन मन या फिर इदम क्या कहेगा, मैं इस पेन को चुरा लेता हूँ। ये ऐसे कहेगा नहीं मेरे को ये पेन चाहिए, चाहिए मेरे को कोई देख रहा है या फिर मेरे को दंड, दंड मिलेगा, इससे मुझे कोई मतलब नहीं है। आपका अचेतन मन और इदम कहेगा कि नहीं ये पेन तो मैं चुरा ही लेता हूँ। तो इसमें क्या होता है, ये आनंद के सिद्धांत पर कार्य करता है। और एक बात, इसमें क्या होता है, दमित इच्छाओं का भंडार होता है। इदम क्या होता है, दमित इच्छाओं का भंडार।
अब आप ये सोचेंगे कि दमित इच्छा कौन सी होती है? ऐसी ऐसी इच्छाएं जो मर चुकी हैं, जिनका मतलब असामाजिक इच्छाएं या फिर अनैतिक इच्छाएं, जैसे बहुत सी इच्छाएं ऐसी होती है जो समाज के विरुद्ध होती हैं, जिन्हें हम पूरा नहीं कर सकते, वो हमारी सारी इच्छाएं कहाँ चली जाती हैं? अचेतन मन या फिर इदम इदम में संग्रहित होती हैं। तो हमने देखा कि इदम की कौन कौन सी विशेषताएं हैं। अचेतन मन बाल्यावस्था से संबंधित शारीरिक इच्छाओं पर मानसिक इच्छाओं का नियंत्रण नहीं होता, पशु प्रवृत्ति पाई जाती है, आनंद आनंद के नियम पर कार्य नहीं करता, इसलिए इसे सुखवादी मन भी कहते हैं। मतलब इसे भी किसी भी कंडीशन में बस मुझे सुख चाहिए, सुखवादी मन भी कहते हैं। ये आपसे जितने भी गलत कार्य होते हैं, गैर कानूनी कार्य होते हैं, वो सारे कौन करवाता है? अचेतन मन या फिर इदम करवाता है। एक लास्ट विशेषता है लिबिडो। आपसे पूछ लिया जाए कि लिबिडो की विशेषता किसमें पाई जाती है, तो लिबिडो की विशेषता कहाँ पाई जाती है? इदम में। लिबिडो के अंतर्गत किन किन को रखा गया? प्रेम, स्नेह, काम प्रवृत्ति, इन सबको कहाँ किसमें शामिल किया गया है? लिबिडो में। मतलब अगर अगर किसी को प्रेम मिल रहा है तो ये अचेतन मन क्या कहता है कि नहीं, ये इंसान अगर जैसे मम्मी मम्मी के दो बच्चे हैं तो ये छोटे वाला बच्चे कहेगा नहीं मम्मी का सारा पैसा सिर्फ मुझे ही मिलना चाहिए, मतलब इसमें स्वार्थ की भावना होती है। तो ये हमने देख लिया अचेतन मन। और ये एक इसकी ये विशेषता और है कि एकदम क्या होता है? जन्मजात होता है, जन्मजात। बाकी दो दो जो है अहम और परम परम अहम, ये हमें समाज से मिलते हैं, अर्जित होते हैं, इन्हें इन्हें सुधारा जा सकता है, मतलब इन्हें निखारते हैं। विद्यालय में जब जाते हैं तो हम किन का करते हैं? अहम और परम अहम को क्या करते हैं? तो अब हम पढ़ेंगे अहम या फिर ईगो। तो ईगो का संबंध कौन से मन से होता है? अर्धचेतन मन से। ईगो का संबंध कौन से मन से होगा? अर्धचेतन मन से। ईगो की कौन, आप देखते हैं ईगो की कौन कौन सबसे बड़ी विशेषता है कि ईगो वास्तविकता के नियम पर कार्य करेगा, यानी कि जो वास्तविक होगा ना ईगो वही करेगा, जो वास्तविक होगा वही करेगा। सर्वाधिक सफल व्यक्तित्व कौन होता है? जिसका ईगो संतुलित होता है। ईगो क्या करता है? इड और super ego, इड यानी इदम और परम अहम में संतुलन बनाए रखता है। जैसे कि मान लो, जैसे कि मान लो आपको बाइक चलानी है तो सुनसान, तो आपका एकदम क्या कहेगा, मैं उसको इसको पूरी 500 की स्पीड में चलाता हूँ, तो 100 की स्पीड है तो 100 की स्पीड में चलाता हूँ, पूरी स्पीड से चलाता हूँ। और आपका परम अहम कहेगा कि नहीं, इससे क्या हो सकता है, मेरे को नुकसान हो सकता है, मैं एक्सीडेंट हो सकता है, मेरे को कहीं लग सकती है, गाड़ी का नुकसान हो सकता है, या फिर कुछ भी नुकसान हो सकता है। तो अहम क्या करेगा, अहम इन दोनों के बीच का रास्ता निकालेगा। जैसे कि अहम कहेगा कि नहीं, इन दोनों के बीच का रास्ता निकालते हैं और मैं इस गाड़ी को थोड़ी मतलब कम स्पीड में चलाऊँगा और सुनसान सड़क पर चलाऊँगा और इस तरह से चलाऊँगा तो मेरे कुछ भी नुकसान नहीं होगा। तो ये क्या करता है? वास्तविकता के नियम पर चलता है। कौन? अहम। और ये सबसे अधिक प्रभावी कब होता है? युवावस्था में। तो इसकी प्रथम अवस्था है युवावस्था में सर्वाधिक प्रभावी। युवावस्था में सर्वाधिक प्रभावी कौन सा व्यक्तित्व होता है? अहम। और ये हमारे अर्धचेतन मन से बिलोंग रखता है। इदम में क्या होता है? इदम बाल्यावस्था से संबंधित होता है और उसमें क्या पाई जाती है? पशु प्रवृत्ति पाई जाती है। इस, इसमें इसमें हम क्या कर सकते हैं? इसमें इंसान प्रवृत्ति पाई जाती है, इंसान प्रवृत्ति या फिर प्रकृति, इंसानी प्रकृति पाई जाती है। वास्तविक कौन से नियम पर आधारित है? हमारा जो इद था वो आनंद के नियम पे आधारित था कि मेरे को तो बस आनंद चाहिए किसी भी प्रकार से। ये हमारा कौन से नियम पर आधारित है? वास्तविकता के नियम पर। वास्तविकता, वास्तविकता के नियम पर आधारित। जिसका अहम संतुलित होगा वो व्यक्ति कैसे होंगे? मिलनसार होंगे। कैस, कैसे होंगे? मिलनसार, जिसमें स्वार्थ की भावना नहीं पाई जाती, पाई जाएगी, सहयोग की भावना पाई जाएगी। मतलब ये क्या होगा? एकदम से विपरीत होगा, सहयोग की भावना पाई जाएगी और पूर्णता पूर्णता की भावना पाई जाएगी। ये पूर्णता की भावना किसमें पाई जाती है? ये किसी एग्जाम में पूछा हुआ है, पूर्णता की भावना किसमें पाई जाती है? अहम में पाई जाती है। ईगो का, ईगो का सबसे इंपॉर्टेंट कार्य क्या होता है? यह है इड और सुपर ईगो में क्या रखता है? संतुलन बनाए रखता है। अगर, अगर आपका इड, इड ये कहता है कि मेरे को ये काम करना है, तो आपका परम अहम करेगा नहीं, इसे ये ये नुकसान हो सकते हैं, तो आपका अहम क्या कहेगा? नहीं, इसका हम बीच का रास्ता निकाल निकाल लेते हैं। तो ये किसके रेफरी की तरह कार्य करेगा, पुलिसमैन की तरह कार्य करेगा, इसको भी नुकसान ना हो, इसको भी नुकसान ना हो और हमारा काम भी हो जाए। तो ये क्या होता है? अर्धचेतन मन से संबंधित रखता है, युवावस्था में सर्वाधिक प्रभावी होता है। इंसानी प्रवृत्ति किसमें पाई जाती है? अहम में पाई जाती है। मिलनसार व्यक्तित्व के सहयोग होते हैं, पूर्णता की भावना पाई जाती है। वास्तविकता के नियम पर कार्य करते हैं। जो वास्तविक होगा उसी, उसी नियम, जो वास्तविक होगा उसी को मानेंगे। इड और सुपर ईगो में संतुलन कौन बनाए रखता है? अहम। तो हमारा अगला कौन सा है? तीसरा परा अहम, सुपर ईगो। ये नैतिकता के नियम पर कार्य करता है। नैतिकता जो समाज के लिए अच्छा होगा, जो समाज के नियमों के अनुसार होगा, ये वही कार्य करेगा। नैतिकता के नियम पर आधारित होते हैं। और ये कौन सी अवस्था में सर्वाधिक विकसित होता है? वृद्धावस्था में।
वृद्धावस्था में सर्वाधिक विकसित होता है। इसमें वृद्धावस्था में ये सर्वाधिक विकसित होता है, मतलब इसमें क्या होता है कि व्यक्ति में बलिदान की भावना, त्याग की भावना आ जाती है, दूसरों के लिए सब कुछ करने के लिए। मतलब आपने बड़े बड़े बुजुर्गों को देखा होगा कि वो अपने परिवार में बच्चों का देखभाल करते हैं, उन्हें ऐसा लगता है कि जैसे यही यही हमारे लिए सब कुछ है, उनमें किसी भी प्रकार के स्वार्थ की भावना नहीं पाई जाती। आदर्शवादी आदर्शवादी वो बन जाते हैं। तो इन इसकी क्या विशेषता होगी? आदर्शवादी, जिसमें परा अहम परा अहम पाया जाए वो आदर्शवादी होंगे। आदर्शवादी जैसे कि आप ये ये एग्जाम्पल एग्जाम्पल समझ सकते हैं कि किसी ने आरएस की तैयारी की, मान लो संयोगवश वह विफल हो गया, तो आप अगर उससे पूछेंगे कि किस तरह से मुझे पढ़ना चाहिए, तो आपका उस व्यक्ति का परा अहम अगर संतुलित होगा तो वह बताएगा कि आपको बारह घंटे पढ़ना चाहिए, ये बुक पढ़नी चाहिए, ये बुक नहीं पढ़नी चाहिए। अगर उसका इद इड होगा तो वह सोचेगा नहीं मैं इसको क्यों बताऊं, अगर ये पास हो गया तो उसमें क्या होगी, सहयोग की भावना नहीं होगी। तो ये क्या होते हैं, आदर्शवादी होते हैं और सहयोग की भावना दे, देव देत्व भाव देवता का रूप ले लेते हैं। मतलब अब अब मुझे कुछ नहीं चाहिए, जो मतलब दू, दू, दूसरे हैं वही मेरे लिए सब कुछ है, जो मेरे परिवार है वही मेरे लिए सब कुछ है। ये किसमें होता है, पराहम में। बलिदानी होते हैं, बलिदान देते थे, अपनी इच्छाओं को त्याग देते हैं, अपनी इच्छाओं क्या कर देते हैं, त्याग कर देते हैं और समर्पण की भावना पाई जाती है। आपने बूढ़े बूढ़े बुजुर्गों को देखा होगा कि उनमें बहुत ज़्यादा समर्पण की भावना पाई जाती है। अगर उनको कोई चीज़ आप जैसे उनसे कोई चीज़ मांग लेता हो तो वह उनको दे देते हैं। अगर उनकी कुछ खाने की इच्छा हो रही है और फिर अगर किसी ने उनसे वो चीज़ मांग ली तो वो उनको दे देता है, तो उनमें क्या पाई जाती है, परा अहम की देतव्य भाव पाया जाता है, परा अहम की भावना पाई जाती है। तो हम इन तीनों का एक एग्जाम्पल लेके समझते हैं। जैसे कि आप कहीं पे चाय पी रहे हो और चाय पीने के बाद आप वहां से निकल गए, आपको तब आपको ध्यान में नहीं रहा कि आपने उसको पैसे नहीं दिए, तो आपका जो इद कहेगा कि अच्छा रफ्फू चक्कर हो लूँ मैं यहाँ से, अच्छा रहेगा, मेरे को पैसे नहीं देने पड़ेंगे। जबकि परा अहम कहेगा नहीं मुझे उसको पैसे देने चाहिए क्योंकि ये मेरे नैतिक नैतिक मूल्यों के खिलाफ है। और अहम क्या करेगा, अहम या तो इसका साथ दे देगा या फिर उसका साथ दे देगा, या तो उस व्यक्ति को बता देगा कि मैं मैंने आपके आपके पैसे रह गए तो मैं आपको ही दे देता हूँ। और एक अन्य एग्जाम्पल से हम देखते हैं, जैसे कि जैसे कि आप कोई मान काम गुलाब जामुन है, मान लो किसी बस में सफर कर रहे हो, आ, अगर आपके पकौड़े खाने का मन हुआ तो आपका वो मन मन कौन सा पकौड़े खाने का मन है, तो ये कौन सा है, मतलब आपका इट कह रहा है कि मेरे को पकौड़े खाने हैं, जबकि आपका आपका परम अहम कहेगा कि नहीं अभी बस चल रही है, आपको लोग देखेंगे तो हम क्या कहेंगे। तो हमने स्टार्टिंग में दो क्वेश्चन किए थे कि दमित इच्छाओं का भंडार कहाँ पाया जाता है? मतलब दमित इच्छाएं मतलब ऐसी इच्छाएं जो समाप्त हो चुकी हैं, मतलब समाप्त नहीं हुए उनका मतलब वो सामाजिक रूप से हम उनको प्रकट नहीं कर सकते, असामाजिक है वो इच्छाएं, वो दमित इच्छाएं कहलाती है। तो उनका संग्रह किसमें होता है? इदम में। एक ये पूछा गया था कि किसी ऐसा कौन सा घटक है जो बस अपनी आवश्यकताओं को पूरा, मतलब चाहे वो नैतिक हो या फिर अनैतिक हो, वो चाहता है कि बस मेरी जो इच्छा है वो पूरी हो जाए, तो वो भी कौन सा होगा? इड होगा। और एक अन्य क्वेश्चन ऐसे पूछा जाता है कि इड और पराहम में संतुलन कौन बनाए रखता है? इड और पराहम में संतुलन कौन बनाए रखेगा? अहम। अहम, जिस व्यक्ति का अहम सबसे अधिक प्रभावशाली होगा उसका व्यक्तित्व उतना ही अच्छा होगा। I hope आपको ये सब समझ में आ गया होगा। Thank you, धन्यवाद।